सो हेलो एस्पिरेंट्स, क्या हाल है? बहुत बहुत स्वागत है आपका abhimanu IAS IAS के इस मंच पे। तो स्टूडेंट्स, कैसे चल रही है तैयारी? होपफुली बहुत बढ़िया चल रही होगी। हमने 2015 से 2023 के और 2023 का मेरे ख्याल एक दो सेट बचा हुआ, वो भी जल्दी ही आपके पास लाइव हो जाएगा, ठीक है। हमने क्या, हमारी स्ट्रेटजी क्या चल रही है अभी कि प्रीवियस ईयर पेपर को करें एंड देखें भाई चेंज ऑफ ट्रेंड कैसे था। बेसिकली यही हम देख रहे हैं कि प्रीवियस, क्योंकि देखो मैंने 2015 से 2023 के ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस करवा दिए, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाके देखिए, बहुत शानदार तरीके से सोल्यूशन है। बट 2014 का भी पेपर अच्छा था, ठीक, कुछ क्वेश्चन, बट इसके अंदर एक नई बात थी, मतलब इसमें एक बहुत अच्छी बात थी, नई बात तो नहीं कहूंगा, काफी पुराना पेपर हो चुका है, बट क्वेश्चन अच्छे लेवल के थे। अभी देखना पहला ही क्वेश्चन कितना मतलब यूनिक से लेवल का था, भाई क्या हो सकता है, क्लियर। तो करेंगे उसको भी डिस्कस, ठीक है। मैं क्या कह रहा हूँ, प्रीवियस ईयर पेपर हम कर रहे हैं, और मैं अभी बता दूं, अगर आपको CSAT 2024 अच्छे नंबरों से क्वालिफाई करना है, मतलब उस रेस में नहीं भागना जो क्वालिफिकेशन की रेस में हजारों लाखों बच्चे भाग रहे हैं, तो प्लीज जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है ना, मत छोड़ना, मत छोड़ना। अगर आप वीडियोस भी देख लोगे ना, बहुत कुछ आपको समझ आ जाएगा कि कैसे क्वेश्चंस को करना है, क्लियर। और दूसरी बात क्या है, डेप्थ में समझना है ना, मतलब कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी करो। अब वो ऊपर ऊपर से क्वेश्चन नहीं पूछ रहा, वो ना ऊपर से मलाई मलाई नहीं पूछ रहा, वो डेप्थ में पूछ रहा है। वो कह रहा है भैया बताओ कैसे करेंगे, है ना। वो अब ये नहीं पूछ रहा, वो ये पूछ रहा है हाउ, कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे उस क्वेश्चन को, क्लियर। तो बहुत सारी चीजें एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है, इन सब का एक ही सोल्यूशन है। क्या सोल्यूशन है मैं बता देता हूं। ये बैच, इसका सोल्यूशन है CSAT का ये बैच। ये क्या है, वन बाय वन बताता हूं। बेसिकली ये है आपके पास zero to hero batch. Basically क्या आपके पास ये जीरो टू हीरो बैच। कहने का मतलब क्या है कि आपके पास, आपको कुछ नहीं आता, मेरे पास आओ, आपको क्वांट में सिखाऊंगा, रीजनिंग में सिखाऊंगा और इंग्लिश रिस्पेक्टिव टीचर आपको करवाएंगे, क्लियर। तो चिंता की कोई बात नहीं है, बस थोड़ा सा ट्रस्ट करो, ट्रस्ट करो उस 25 साल के एक्सपीरियंस पे जो 1999 से अभी तक चल रहा है। ट्रस्ट कीजिए उन 2200 प्लस सिलेक्शन पे जो यहाँ से आई हैं, ट्रस्ट कीजिए उन रैंक पे जो यहाँ से निकले, क्लियर। तो बहुत लंबी लिस्ट है जिसके ऊपर आपको ट्रस्ट करना चाहिए, क्लियर। देखो इस बैच के बारे में मैं आपको बता देता हूँ वन बाय वन। सबसे पहली बात, इसकी टाइमिंग क्या है, तीन से लेकर साढ़े चार तक इसकी टाइमिंग्स है, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्या है, फोर डेज अ वीक, एक हफ्ते में चार दिन आपकी यहाँ पे क्लासेस हैं। नेक्स्ट क्या है, टोटल लेक्चर आपको 180 से ज्यादा मिल रहे हैं। देखने में तो बहुत सारे लग रहे हैं, बट वहां पर कुछ प्री शेड्यूल्ड भी हैं, कुछ आपके टेस्ट के सोल्यूशंस भी हैं, क्लियर। तो यहाँ पे क्या है, ये ए और बी दो पार्ट में है, ठीक है, पार्ट ए और पार्ट बी दो में है। पार्ट ए में आपके पास 90 के राउंड लेक्चर, पार्ट बी में आपके 90 प्लस लेक्चर। अगर आप देखेंगे, अगर यहाँ पे देखो, ये जो आपका पार्ट बी है ना, पार्ट बी में तीन सेक्शंस है मेरे पास बेसिकली, ठीक है। पार्ट बी में तीन पॉइंट्स है मेरे पास, कौन कौन से? आपके प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने हैं, 15 प्रीवियस ईयर लेक्चर्स हैं। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने आपके पास, 50 प्लस आपके एमसीक्यू प्लस सेशंस है। लाइव मेंटरशिप सेशन कितने आपके, 30 प्लस आपके लाइव मेंटरशिप सेशन यहाँ पे देखने को मुझे मिलते हैं, क्लियर। तो ये तीन मेरे को यहाँ पे लेक्चर्स बेसिकली देखने को मिल रहे हैं। लेक्चर्स कह रहा हूँ, ये पार्ट बी में यही है। अब देखो पार्ट ए, पार्ट ए में 90 के राउंड लेक्चर है, बट थोड़ा सा 90 से ज्यादा लगा के चलिए, थोड़ा सा ज्यादा, ज्यादा नहीं कहूंगा मैं, पांच एक लेक्चर, टोटल लेक्चर 180। अब इस 90 में एक्चुअली ये आपका पता क्या है, ये आपका ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है, ये है हमारा online plus offline batch students, clear. जिसके अंदर आपको क्या मिल रहा है, ये 90 लेक्चर जो है ना, ये आपको ये आपको ऑनलाइन लाइव बैच में मिल रहे हैं। मतलब ये हमारा क्या है, ऑनलाइन लाइव बैच, ऑनलाइन भी ऑफलाइन भी है। या तो आप घर बैठ के भी कर सकते हैं, अगर ऑनलाइन लगाना हो तो, सॉरी ऑफलाइन लगाना हो तो हमारे हेड सेंटर मोहाली में भी आके लगा सकते हैं, क्लियर। अब इस 90 लेक्चर्स को किस रूप से बांटा गया देखिए, 50 इसमें क्वांट के लेक्चर्स हैं, 25 इसमें लॉजिकल के हैं, मतलब क्वांट और लॉजिकल के कितने हैं, 75 लेक्चर्स, अराउंड 75 के अराउंड लेक्चर्स, क्लियर। तो दोनों को मिला के मेरे पास 75 लेक्चर्स यहाँ पे देखने को मुझे मिल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो मेरे पास क्या है, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पे मेरे पास क्या क्या है, देखो आपके पास अगर आप ऑनलाइन में तो पोर्टल होगा, पोर्टल पे सबसे पहले वीकली शेड्यूल दिखेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे क्या दिखेगा आपको, वीकली शेड्यूल दिखेगा। अब इस वीकली शेड्यूल में बहुत सारी चीजें हैं, दो तीन चीजें आपको इंपॉर्टेंट ही मिल रही हैं। सबसे पहले क्या मिल रहा है आपको, लेक्चर की पीडीएफ, लेक्चर की पीडीएफ मिल रही है, ठीक है। लेक्चर की पीडीएफ का मतलब क्या है, जो लेक्चर हमने क्लास में डिस्कशन करना है या डिस्कस करना है, जो जो लेक्चर डिलीवर होना है या मैं करवाऊंगा, उस लेक्चर के जो भी क्वेश्चंस होंगे, जो भी डेटा होगा, वो पहले आपके पास प्री अपलोडेड पड़ा होगा, ठीक है, ताकि आपको पता चले कि हमने क्या करना है। नंबर दो, नंबर दो पे रिसोर्सेस, नंबर दो पे क्या आपके पास रिसोर्सेज। रिसोर्सेज चैप्टर का वो पार्ट है जहां पे कुछ थ्योरी हो सकती है, आ, कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं, जो लेक्चर को समझने में आसानी या चैप्टर को समझने में आसानी करें, ठीक है। नंबर तीन पे सबसे इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस शीट।
नंबर तीन पे क्या है मेरी प्रैक्टिस शीट। ये प्रैक्टिस शीट क्या करेगी भाई, ये जो क्लास में जो हमने लेक्चर लेक्चर पीडीएफ की है ना, उसमें कुछ क्वेश्चन भी करेंगे, उससे उसी के जैसे मिलते जुलते क्वेश्चन या कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस प्रैक्टिस शीट में मिलेंगे। देखो बेसिकली होता क्या, वीक में एक डाउट सेशन होता है या पंद्रह दिन में एक या महीने में दो आपको डाउट सेशन दे देंगे। बट यहाँ पे क्या, कई जगह महीने में एक भी है, कई जगह है ही नहीं, ठीक है, लेक्चर भी पूछ लेना। बट यहाँ पे हर लेक्चर के साथ तीस मिनट का मुझे डाउट सेशन मिल रहा है, मतलब मतलब साढ़े चार से पांच बजे तक मेरे पास ये क्लास क्या होगी, ये डाउट कम डिस्कशन सेशन होगा मेरा, या इसको आप बोल सकते हैं एक्स्ट्रा क्लास। क्लियर, जहां पे आपका कोई भी डाउट होगा पूरे तरीके से सॉर्ट आउट किया जाएगा। क्लियर, तो ये है। उसके बाद सबसे एंड में एक इंपॉर्टेंट चीज जो होगा मेरा, अब पूरे हफ्ते हमने क्या किया उसको कैसे ट्रैक करेंगे, उसको हम ट्रैक करेंगे वीकली क्लास टेस्ट से, जो होगा हर संडे को वन पीएम पे। क्लियर, जो कब होगा, हर संडे को एक बजे मैं आपसे ये टेस्ट लूंगा। क्लियर, अगर ऑफलाइन आए तो लगा सकते हैं, वरना घर बैठ के भी इसको लगाया जा सकता है। क्लियर, तो इस बैच में आपको ये सब चीजें मिल रही हैं, तो क्यों नहीं भैया, हम क्या टारगेट कर रहे हैं basically, we are targeting hundred plus marks in CSAT, कम से कम सौ प्लस मार्क्स। क्लियर, तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्या है मेरे पास, अभी आपने देख ही लिया था। नेक्स्ट है मेरे पास व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक, जो हर एक लेक्चर के साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलता है, जो उसके साथ भी मिलेगा। क्लियर, चलिए हम डिस्कस कर रहे हैं स्टूडेंट्स, और कोई डाउट होना देखो नंबर भी है nine five one triple seven one six five one, इस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं एंड व्हाट्सएप दोनों फैसिलिटीज अवेलेबल है। हम कर रहे हैं CSAT 2014 का पेपर और इसका आज पार्ट टू मैं आपके सामने लेके आया हूं। ठीक है, चलिए तो चलिए स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, six identical cards are placed on a table. Each card has number one marked on one side and number two marked on the other side. All the six cards are placed in such a manner that number one is on the upper side. कहने का मतलब क्या, कार्ड है उसके एक साइड एक है, दूसरी साइड दो है। क्लियर, एक साइड एक है, दूसरी साइड दो है। और वो क्या कह रहा है आपको साफ साफ कि आपने इस तरह से प्लेस किया है कि सबका टॉप ऊपर हो, मतलब वन ऊपर हो, यही यही बोले upper side. In one try exactly four, neither more or less cards are turn upside down. In how many least number of tries can the cards be turned upside down such that six cards show number two on the upper side? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़ा लॉजिकल सा भी क्वेश्चन है, इसमें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। वो क्या कह रहा है, पहले तो समझो इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। 2014 का क्वेश्चन है और कितना ट्रिकी क्वेश्चन पूछा हुआ। द क्वेश्चन इज कि आपके पास छह कार्ड्स हैं, ठीक है, और उनमें नंबरिंग है, एक साइड आपके पास क्या नाम है एक लिखा हुआ, दूसरी साइड दो लिखा हुआ है। वो कह रहा है पहली बार मैंने सिंपल छह कार्ड रखे जिन पे टॉप पे वन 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 है। वो कह रहा है मैं एक साथ चार कार्ड्स को पलट सकता हूं, मैं एक साथ चार कार्ड्स को पलट सकता हूं, ठीक है। तो मेरे पास क्या पॉसिबिलिटी है, या कितने पॉसिबिलिटी नहीं, कितने टर्न्स हैं या कितनी बारी में मैं ऐसा करूं कि सब कार्ड में दो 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 मुझे नजर आए। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए करें जरा इसको। देखो सबसे पहले क्या इनिशियली क्या दिया है, ठीक है, शुरू में मुझे ये कंडीशन दी है। पहली बार में मैंने क्या किया, मैंने चार कार्ड को पलटना है, मतलब मुझे शुरू में टॉप पे टू चाहिए, है ना। तो मैंने इसको पलट दिया, एक दो तीन चार, और इन दो को मैंने ऐसे कैसे रहने दिया। ये होगी मेरी टर्न नंबर वन, ठीक है, ये होगी मेरी टर्न नंबर वन। अच्छा, टर्न नंबर टू में मैं क्या कर सकता हूं, फिर मुझे चार कार्ड को पलटना है, है ना। देखो अब मुझे कुछ ऐसा पैटर्न देखना है कि मेरे टू भी वेस्ट ना जाए और मेरे वन भी बराबर बने, और कि अगली बार में या उससे अगली बार में जब मैं करूं तो मेरे पास दो बेसिकली आना चाहिए। क्लियर है कि उसने क्या बोला है भाई, one on the upper side दिया एग्जैक्टली फोर, मतलब चार से ज्यादा बार तो मैं पलट नहीं सकता कार्ड्स को। देखो अब एक काम करो आप, अगर मैं ऐसा कुछ करूं, एक दो तीन दो एक, कौन कौन से कार्ड पलट दिए मैंने, ध्यान से देखना, मैंने अभी भी चार कार्ड ही पलटे। कौन कौन से, मैंने इसको पलटा, इसको पलटा, इसको पलटा और इसको पलटा, और बाकी मैंने ऐसे रहने दिए। अब बाकी टर्न थ्री, अब आगे भाई बात टर्न थ्री की। फिर मैंने क्या किया, इसको इसको छोड़ दिया, इसको पलटा, इसको पलटा, इसको पलटा, सेम आगे सारे के साथ, तो कितना आ गया ऑप्शन नंबर है थ्री। थोड़ा सोचने वाला क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन नहीं था कि मैं बस अंधेरे में तीर चला दूं और आंसर लगा दूं, नहीं, थोड़ा सा सोचना पड़ेगा इस क्वेश्चन के बारे में। अगर रिपीट कर देता हूं, देखो क्या दिया उसने, बोला मेरे पास पहली बार में ना छह कार्ड दिए हुए हैं और सबके टॉप पे वन है, मैं कैसे चेंज करूं कि एक बार में मैक्सिमम मैक्सिमम क्या एग्जैक्टली चार कार्ड्स को मैं कर सकता हूं, क्योंकि क्वेश्चन में दिखा हुआ है नाइदर मोर नो लेस, मतलब एग्जैक्ट एग्जैक्टली इसका मतलब क्या हुआ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली फोर आपके छह कार्ड्स हैं। उसके बाद पहली टर्न में मैंने पहले चार कार्ड्स को कर दिया, आप किन्हीं भी चार कार्ड को कर दो। अगली बारी में मैंने सीक्वेंस में पहले वालों को ऐसे रखा, इन तीन को मैंने टर्न किया और चौथे को मैंने टर्न कर दिया। उसका मेरे पास क्या है, चार वन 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 है, तो इन चारों को अगर दो में बदल दूं तो मेरा आंसर आ गया option number A is the right answer. Clear. <laughs> चलो मैंने बताया था आपको कि कुछ खास था इस पेपर में, क्या था इसमें, डीए के क्वेश्चन थे बहुत सारे, देखते थे और वो भी किसके, आपके लाइन चार्ट क्या दिया है, in which year the average profit of A and B same. देखो भाई मैं अगर लिख लूं, देखो मैं लिख लेता हूं पहले, आसानी होगी। 1995, 1996, 1997, 1998, 1999 और 2000। ठीक है, ये ए हो गया और ये मेरा बी हो गया। अच्छा, ए कौन सा, बी कौन सा? अच्छा, बी डॉट वाला, तो बी की बारे में भाई पहले भी 4000 है, ये थाउजेंड रुपीज है, ठीक है। दूसरी बारी में भी 4000 है बी का, तीसरी बारी में बी का 4000 है, चौथी बारी में भी 4000 है। चलो जी, अच्छा ये कितना दिया मुझे? 5000 लग रहा है मुझे नेक्स्ट 1999 में। अच्छा लास्ट कितना है मेरे पास? 6। ये इसके आधे से थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे, तो उसको 5400 के टाइम ले, 54 55 के राउंड ले लेता हूँ। चलो एक ही बारी बात करें, पहला है 3000। अच्छा जी, सेकंड वाला कितना है मेरे पास? 4000। अच्छा 1997 में कितना मेरे पास? 5000। अच्छा जी, 1997 में, 1998 में कितना मेरे पास? ए वाला है ये रहा 34 के राउंड। अच्छा जी, 1999 में कितना मेरे पास? 4000। और 2000 में कितना मेरे पास लास्ट वाला? 6000 के राउंड। ठीक है, चलो ये मेरे पास दिया। पहला क्या दिया? In which year the average profit of A and B same. देखो यहां से जब मैंने प्लॉट कर लिया तो मुझे सारा पता चल गया, मैंने आपकी सहूलियत के लिए प्लॉट किया, बेसिकली मुझे यहाँ पे दिख रहा है कौन से साल में सेम है। देखो 1996 में बिल्कुल सेम दिख रहा है, ध्यान से देख लीजिए, बताइए मुझे 1996 में सेम दिख रहा है, बिल्कुल, ये बिल्कुल सही आंसर है, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्या दिया, what is the difference between average profit of B and A in 1998। चलो भाई 1998 की बात कर ले। देखो 1998 में, अब 1998 में ऑप्शंस क्या है, uh, देखो तीन माइनस में एक प्लस में, तो मेरे को क्या दिख रहा है, ये कितना आ गया 400 माइनस, उसने क्या बोला है बी एंड ए, ध्यान रखिए B and A, A and B बोला हो तो अलग बात है, बी एंड ए मतलब पहले बी में से ए को माइनस कर दो, बी में से ए को माइनस करो कितना आ गया आपका 600, option number C the right answer. तो यहाँ पे गलत भी हो सकता है, ठीक है, अगर माइनस छह सौ दे दे तो आप पजल मत होना, पहले बी पूछा है तो बी में से ए को माइनस करना मुझे, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट क्या बोला है मुझे, तो ऑप्शन नंबर C is the correct answer. Next क्या बोला, how much average profit did A make in year 2000 then in 1999। चलो भाई एक ही बात कर रहा है, वो कह रहा है ए ने कितना प्रॉफिट ज्यादा कमाया, 1999 में कितना था 4000, 2000 में और 2000 में कितना 6000, तो कितना आंसर आ गया 2000। ठीक है जी, कितना आंसर आ गया option number D 2000 is the right answer. Clear? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके नेक्स्ट क्या दिया, what is the trend of the average profit of B from year 97 to 2000। 97 से 2000 मतलब बी बी कौन सा मेरे पास, बी मेरे पास ये है, यानी मुझे यहां से यहां देखना है। क्या दिया, non increasing, non decreasing, steady and fluctuating. बताइए क्या होगा सर, देखिए और मुझे आंसर बताइए इसका क्या होगा। देखो डेफिनेटली अगर स्टेडी का मतलब क्या है, एक टाइम ऐसा रहेगा, फ्लक्चुएटिंग का मतलब क्या होता है, इंक्रीज डिक्रीज दोनों चलेगा, ठीक है, स्टेडी भी नहीं है फ्लक्चुएटिंग भी नहीं है, क्या नॉन इंक्रीजिंग है, देखना जरा, इंक्रीज तो हो रहा है, इसका मतलब क्या है, क्या होगा, नॉन डिक्रीजिंग। ऑप्शन नंबर एक गलत है, तो ऑप्शंस में पजल नहीं होना, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो क्वेश्चन इजीली बनेगा आपका। क्लियर? <coughs> जल्दी से नोट कर लीजिए, कोई क्वेश्चन में कोई दिक्कत हो तो प्लीज आप बता सकते हैं। क्लियर? देखिए चार कितने क्वेश्चन थे, चार तो ये क्वेश्चन थे मेरे पास लाइन चार्ट के, उसके बाद एक डेटा टेबल का क्वेश्चन था। The following table shows the marks obtained by two student in different subject. मतलब क्या कह रहा है वो कि दो अलग अलग मेरे पास स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने मार्क्स गेन किए, नहीं यानी मार्क्स उन्होंने क्या किया है, मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। देखो ए ने क्या किया है, अगर मैक्सिमम हंड्रेड है तो साठ लिए हैं, हंड्रेड है तो सेवेंटी लिए, हंड्रेड है तो फिफ्टी लिए, फिफ्टी है तो थर्टी लिए। अच्छा ठीक है, बी ने क्या किया, डेढ़ सौ में से भाई अस्सी मार्क्स लिए हैं, सौ में से सत्तर लिए हैं, सौ में से साठ लिए हैं, पच्चीस में से पंद्रह मार्क्स लिए हैं, सोलह तो लग रहा, पंद्रह लग रहा, यस। चलिए, the difference in the mean aggregate percentage marks of the student is, मतलब आपको ये बताना है कि इनके जो एक्चुअली परसेंटेज है ना उसमें से कितना इनका डिफरेंस है। देखो सबसे पहली बात, अगर मैं एक ही बात करूं, मार्क्स ऑब्टेन्ड कितने हैं, मार्क्स ऑब्टेन्ड कितने हैं, अगर बात करूं इंग्लिश में साठ है, फिर आपके पास सत्तर है, फिर आपके पास पचास है, फिर आपके पास तीस है, ठीक है, छः सात तेरह पाँच अठारह और तीन दो सौ दस, यानी दो सौ दस मार्क्स हैं। तो टोटल मार्क्स कितने हैं इसके, यानी टोटल मार्क्स कितने हैं, सौ प्लस सौ प्लस सौ प्लस पचास कितना हो गया, तीन सौ पचास। परसेंटेज निकालना बहुत आसान है, यानी दो सौ दस मार्क्स लिए कितने में से, तीन सौ पचास गुना ऑफ सौ परसेंट, और पाँच सात पैंतीस, पाँच दूनी दस, सात एक, तो ए का परसेंटेज कितना आ गया, तीस गुना दो साठ परसेंट आ गया।
कि ए ने कितने परसेंट मार्क्स लिए हैं, साठ परसेंट। इसी तरीके से मैं चाहूँगा वीडियो को थोड़ा पॉज करें और आप बताएँ बी के कितने होंगे, ठीक है। मैं तो करवा रहा हूँ, वीडियो पॉज करके कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि बी के कितने थे। चलो बी की बात कर लें जरा, बी के मार्क्स ऑब्टेन्ड कितने हैं, eighty plus seventy plus sixty plus आठ सात पंद्रह इक्कीस और पंद्रह दो सौ पच्चीस। टोटल मार्क्स कितना देखो, one fifty, two fifty, three fifty और थ्री सेवेंटी फाइव, सौ परसेंट। फटाफट बताइए कितना आ रहा है ये, फटाफट बताओ सॉल्व करके कितना आ रहा है जल्दी से। देखो कुछ नहीं करना, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस गुना पंद्रह कितना होगा, थ्री सेवेंटी फाइव, क्लियर। पंद्रह गुना पंद्रह दो सौ पच्चीस, पंद्रह गुना चार कितना हो गया, साठ परसेंट। तो क्या दिख रहा है, टू पॉइंट फाइव नहीं, थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव नहीं, answer is option number D zero. तो कोई अंतर नहीं है, जितने मार्क्स ए ने लिए उतने ही मार्क्स परसेंटेज में बी के भी हैं, क्लियर। चलिए let us move down to the next question which will be last question over our our session. चलिए ये क्वेश्चन ना देखो, हमने एक क्वेश्चन किया था जो शुरू में किया था हमने शायद पहले सेशन में, कि चार लोग चार बुलेट को फायर किया क्या, ये उसी का दूसरा टाइप है, ठीक है। मैंने शायद बताया भी था थोड़ा एग्जांपल लेके, तो उसी टाइप का उसी क्वेश्चन का सेकंड टाइप बन जाता है ये वाला कि रिंगिंग ऑफ बेल्स वाला। काइंडली क्लियर कीजिए इस क्वेश्चन को जरा। देखो क्या दिया, अब बेल रिंग्स एवरी 18 मिनट, कि कोई बेल 18 मिनट में रिंग हो रही है। Second bell rings every 24 minutes, की एक 18 में एक 24 में। और third bell ring every 32 minutes, कि तीसरी वाली भाई बत्तीस, हर बत्तीसवें मिनट के बाद रिंग होती है। If all the three bells ring at the same time at eight o'clock, इसका मतलब वो तीनों के तीनों आठ बजे पहली बार बजाई गई हैं। फिर वो क्या कह रहा है, in the morning at what other time will they all ring together, भाई कौन से दूसरे टाइम पे वो एक साथ रिंग करेंगे, बताइए मुझे क्या आंसर है इसका। चलो देखो आपको पता तो चल ही गया होगा एलसीएम एचसीएफ का क्वेश्चन है, सिर्फ एलसीएम निकालना और टाइम को देखना है, बट थोड़ा सा ट्रिक है इसमें। अगर मैं बेल वन की बात करूँ, बेल वन की बात करूँ एटीन मिनट है, अच्छा बेल टू की बात करूँ ट्वेंटी फोर मिनट है, बेल थ्री की बात करूँ थर्टी टू मिनट है, क्लियर।
एलसीएम निकालना बहुत ही आसान। अट्ठारह कैसे लिखूंगा मैं, तीन तीन नौ गुना दो की पावर एक, अठारह हो गया, बिल्कुल जेंटल तरीके से जैसे मैंने बताया, ठीक है। चौबीस को लिखेंगे आठ तिया, यानी दो का क्यूब आठ और तिया चौबीस, और ये होगा दो की पावर पांच। इतना बताइए क्लियर हुआ? बिल्कुल सिंपल। और सोबर मैंने क्या किया, फैक्टराइजेशन वे से मैंने लगा, लगा निकाला है इसका एलसीएम। तो कितना हो गया मेरे पास, देखो दो की पावर पांच और तीन की पावर दो, तो बत्तीस गुना कितना है, नौ आया, नौ तिया सत्ताईस, नौ दूनी अठारह, यानी टू एटी एट मिनट्स, यानी टू एटी एट मिनट्स के बाद ही दोबारा मिलेंगे। तो क्या टू एटी एट मिनट्स ऑप्शन में है? नहीं, उसने क्या बोला है कि टाइम बताया कि बारह बज के चालीस मिनट पे, बारह बज के अड़तालीस मिनट पे, बारह बज के छप्पन मिनट पे, या तेरह बज के यानी एक बज के चार पे, ऐसा कुछ मुझे बताया गया। क्लियर? अब मुझे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है और आठ बजे ये पहली बार बजी है, ठीक है। अब इसको मिनट को आवर में कन्वर्ट कैसे करना है, ये देखो two eighty eight divided by sixty कर दो, मैं तो सिंपल लेके चलूंगा इसको। ये कितना होगा देखो टू फोर्टी पूरा पूरा जाएगा plus forty eight by sixty divided by sixty, ये कितना हो गया, यानी चार hour forty eight minutes. Four hour forty eight minutes का मतलब क्या है, आठ में चार जोड़ो बारह, यानी बारह बढ़कर अड़तालीस मिनट, ऑप्शन नंबर बी मेरा बिल्कुल सही आंसर है। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए channel as the as well as the video. Clear? तो हमने बहुत अच्छे क्वेश्चंस चार इसमें लाइन चार्ट के थे, एक आपके पास डेटा टेबल का क्वेश्चन था, एक नॉर्मल बहुत अच्छा क्वेश्चन था आपके पास भाई कैसे हम उसको कितने कितने नंबर ऑफ वेज में कर सकते हैं, और एक आपके पास ये था। क्लियर? मैं दोबारा आपको एक बार बता दूं <coughs> कि जो हमारा बैच स्टार्ट हुआ है सी सेट की रिगार्डिंग, उसकी टाइमिंग है तीन बजे से लेके साढ़े चार, वीकली चार दिन आपकी क्लासेस हैं। क्लियर? और ये पांच बजे तक चलता है भाई। ये पांच बजे तक क्यों चलता है इसके बारे में बात कर लेंगे। टोटल लेक्चर एक सौ अस्सी से ज्यादा है, नब्बे लेक्चर आपको मिल रहे हैं लाइव, जिसमें पच्चीस पचास क्वांट के हैं, पच्चीस लॉजिकल के और पंद्रह आपको इंग्लिश के लेक्चर्स मिल रहे हैं। क्लियर? प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने मिल रहे हैं आपको? पंद्रह। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मिल रहे हैं? Fifty plus. <coughs> लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मिल रहे हैं? Thirty plus. कोई डाउट हो तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हो और इस नंबर पर आप व्हाट्सएप भी इजीली कर सकते हैं। क्लियर? और आपको पता है वीकली टेस्ट भी होता है आपका हर संडे, उसका सोल्यूशन भी वीडियो मिलता है। हाँ, एक चीज और, जो आपका वीकली टेस्ट होगा ना, जो आपका वीकली टेस्ट होगा उसका जो सोल्यूशन है ना, आपको वीडियो सोल्यूशन मिलेगा।
ये बताने में वहां भूल गया था, तो उसका वीडियो सोल्यूशन मिलेगा कि जिस तरह के क्वेश्चन हमने क्लास में किए उसी तरह से सोल्यूशन उसका आपको देखने को मिलेगा। कोई अलग तरह से आपको पीडीएफ नहीं दूंगा कि चलो जी कर लो अपने आप, क्लियर। चलिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है व्हाट्सएप ग्रुप जिसका लिंक दिया गया, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट आता है मेरे पास टारगेट बेस्ड स्टडीज के लिए माइक्रो कोर्स। मैं हर देखो पिछले कुछ सेशन में मैंने कहना स्टार्ट किया कि अब टारगेट बेस्ड स्टडीज का टाइम आ चुका है। कहने का मतलब क्या है कि उन टॉपिक्स को आप थोड़ा सा देखिए, उन टॉपिक्स को आप देखिए जिनमें क्या है, जिनसे क्वेश्चन आपके बनने ही बनने, और जो आसान भी है। जैसे एप्टीट्यूड की बात करूं, नंबर सिस्टम अगर आपको मुश्किल लग रहा है तो पहले उसको खत्म करें, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि पहला टारगेट मेरा क्या होना चाहिए, मेरा प्राइमरी टारगेट ही मेरा नंबर सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि नंबर सिस्टम ऐसा चैप्टर है ना जितनी भी प्रैक्टिस कर लो उतनी कम मानी जाती है। क्योंकि अगर आज के टाइम में बोलूं कि 15 टू 20 क्वेश्चंस आ रहे हैं जो 1/4 आपके पूरे सिलेबस के, और हार्डली 324 रुपए में कंप्लीट हो जाएगा। 324 रुपए में मिल रहा है और 10 लेक्चर, यानी ऑलमोस्ट 15 आवर्स के अंदर आपके 20 क्वेश्चन, जिसका एक क्वेश्चन 2.5 नंबर का है, ऑलमोस्ट 40-50 नंबर आपके कंप्लीट हो रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 324 रुपए में। आप लोग पता नहीं क्यों ये नहीं सोचते, आप लोग पता नहीं क्यों नहीं ये सोचते, क्यों इतना डिफरेंस क्रिएट करके रखते हो कि हाय तौबा मचा के रखी है कि ऐसा पेपर आएगा तो क्या करेगा, वैसा पेपर आएगा तो क्या करेगा। कुछ नहीं करना, आपको अपने बेसिक्स पे काम करना, that's it. अगर बेसिक्स पे काम किया तो आपका काम डेफिनेटली बनना ही बनना, ये मैं गारंटी ले सकता हूँ। क्योंकि अगर आप अपने कॉन्सेप्ट को अच्छे से रखेंगे, बेसिक्स करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे और नंबर सिस्टम abhimanu IAS से कर लेंगे तो भाई नंबर सिस्टम ऑलमोस्ट आपके डन हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब मैं इसके बारे में बता देता हूँ, उसका लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पूरी चीजें मैं आपको अभी डिटेल में इसकी बता देता हूँ, ठीक है। चलिए चलिए स्टूडेंट्स देखिए नेक्स्ट है मेरे पास, अगर बात करूँ चूज एग्जाम करेंगे सिविल सर्विसेज सी सेट, ठीक है। ऑल सब्सक्रिप्शंस हैं या वीडियो कोर्सेज हैं या टेस्ट कोर्सेज यहाँ पे माइक्रो कोर्सेज हैं, माइक्रो कोर्स देखने को हमको मिल रहा है। सबसे पहले 10 डिजिट का मोबाइल नंबर यहाँ फिल कीजिए सो that हम आपसे जुड़ सके, या वही नंबर जो मैंने आपको दिया 9517771651, उस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, वो ऑन ओपन है आपके लिए हर टाइम, ठीक है।
सबसे पहले जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात कर रहा था मैं, जैसे मैं अभी आपको नंबर सिस्टम की बात कर रहा था, पूरा आपका जो क्वांट एप्टीट्यूड है थ्री फाइव सिक्स टू का, पैंतीस सौ बासठ का। बट अगर आप नंबर सिस्टम की बात करें, सिर्फ और सिर्फ नंबर सिस्टम कितने का है, तीन सौ चौबीस रुपए का है। दस लेक्चर्स हैं, नो वेब नोट्स है और four twenty three multiple choice question है, चार सौ तेईस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी एक तरह से आपको टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, मतलब आप इसके दस से बीस पच्चीस क्वेश्चन का कंपाइल करके एक टेस्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। और छह, देखो छह मिनट का ट्रायल है, मैं अभी भी कहूंगा बिना ट्रायल के कुछ ना लो, पहले ट्रायल देखो, पसंद आए तो आगे लीजिए, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है। जहां से आपको अच्छा लगता है वहां कीजिए, कोई बुक करनी है जैसे करना है करो। बुक करना इस टाइम तो मेरे हिसाब से ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि हर बुक में अलग डेटा दिया हुआ है, हर बुक अलग आपको कॉन्सेप्ट बताएगी। क्लियर? तो पजल मत होइएगा। जैसे सिंप्लीफिकेशन है आपके पास, ठीक है, परसेंटेज आ गया, permutation combination, time and distance, average होगा, नंबर सीरीज होगा, लाइन चार्ट होगा, ratio proportion, time and work, mensuration है ना, एलसीएम एचसीएफ। देखो टॉपिक सब टॉपिक, डीआई टॉपिक है, उसका सब टॉपिक है आपका डेटा टेबल, वो भी आप कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी सेवन रुपीज में। छह मिनट है, और सॉरी छह मिनट का आपको ट्रायल देगा, एक लेक्चर, एक वेब नोट्स और one eighty four multiple choice question है देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से क्वांट के हर एक चैप्टर को आप इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ लॉजिकल रीजनिंग में एनालिटिक एबिलिटी की, ठीक है भाई, पूरा का पूरा बंडल आपके छब्बीस सौ इक्यावन रुपए का, टू सिक्स फाइव वन का। जैसे पजल टेस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, छह मिनट का है यहाँ पे भी, और सिर्फ कितने का है, सत्रह लेक्चर से टू फोर्टी सेवन का। रैंकिंग एंड ऑर्डर की बात करें एक सौ तीस में छह लेक्चर्स हैं। स्टेटमेंट कंक्लूजन की बात कर रहे हैं, छह मिनट आपके पास, ठीक है, बयालीस रुपए का है, दो वेब नोट्स हैं और आपके पास सेवेंटी सिक्स वेब नोट्स भी वही काम करेंगे जो आपके रिसोर्सेज कर रहे हैं बेसिकली। क्लियर? चलिए सर, डायरेक्शन साइंस हो गया आपकी सिलोजिज्म, हर एक चैप्टर का दिया हुआ है यहाँ पे रीजनिंग में, और छह मिनट का ट्रायल, जहां आपको लेक्चर दिख रहा है वहां पे आपको छह मिनट का ट्रायल भी डेफिनेटली मैंडेटरी साथ में दिया गया, तो देखिए और एंजॉय कीजिए। ये छह मिनट के कोई पैसे नहीं, सिर्फ आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है मेरे पास इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन। देखो पूरा इंग्लिश का I think four one two का है, जिसके अंदर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपको पता आने आना वो थ्री फोर्टी एट का छह लेक्चर्स हैं, एक web notes nine sixty five multiple choice question है। उसके बाद एंटोनिम एंड सिनोनिम, क्यों इंपॉर्टेंट है भैया antonym and synonym students? Reason क्या है? रीजन बेसिक ये है कि कई बार पैराग्राफ में कुछ आपको पोल को लाइन दी होगी, इसका बताइए आंसर क्या हो सकता है, मतलब उस लाइन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, बट अगर उसमें एक पर्टिकुलर वर्ड का मुझे मतलब नहीं पता तो वो निरर्थ है, मतलब मैं उसका अर्थ नहीं बता पा रहा, तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर? इन द एंड मैं एक ही चीज बोलूंगा, यहाँ पे रैंक होल्डर्स आते हैं, ठीक है, जो सिर्फ एक आपकी तरह स्टूडेंट बन के आते हैं, बट यहाँ से रैंक होल्डर बन के जाते हैं, ठीक है, आते नहीं कहूंगा, सॉरी जाते कहूंगा, क्लियर, यहाँ से बन के जाते हैं, ठीक है। जैसे मैं बात करूं स्पर्श यादव की 51 रैंक, अर्नब का 56 रैंक, जतिन का 91, दिव्या का 105, ऐसे कितने सारे स्टूडेंट्स हैं। इनकी सबसे अच्छी बात क्या कहते हैं, इन्होंने जीएस के साथ सीसेट को भी ध्यान दिया। इनको पता था अगर सीसेट में पॉइंट टू फाइव से ही रहेगा ना, पूरा साल खराब है, जितना मर्जी जीएस पढ़ते रहो डजेंट मैटर, आपने जीएस में पूरे बटा पूरे नंबर भी लिए होंगे ना और सीसेट क्वालिफाई नहीं है तो यूपीएससी को कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्होंने बोलना भाई टू पॉइंट टू फाइव नहीं था, आप नहीं आ सकते, आप जा, आप नहीं जा सकते आगे।
और यहाँ पे मैं नहीं कह रहा हम 25 साल से नंबर वन बने हो बाईस सौ प्लस सिलेक्शन के साथ, ये शब्द कह रहे हैं, ये इन बच्चों के वर्ड्स कह रहे हैं। जाइए पोर्टल पे लिंक दिया हुआ और देखिए कि क्यों इतना ज़्यादा नंबर ऑफ सिलेक्शन है यहाँ पे। रीज़न है उसका, उसका रीज़न ये है, पढ़िए आपको पता चलेगा इन अधिकारियों ने क्या लिखा, क्योंकि अभी आम आदमी के शब्द नहीं है, एक अधिकारी का, एक आईएएस ऑफिसर के शब्द हैं। क्लियर? तो प्लीज जाइए देखिए और प्लीज एंजॉय कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा हमें फुल कोर्स का लिंक, माइक्रो कोर्स का लिंक और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। Thank you.